चेनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बैल का इकन है प्लीज आपसे जरू प्रेस करें साथी साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वुडियर्स की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नमरता और आप सभी रोगों का नमरता वीडियो टेप से चैनल पर स्वागत है तो दोस्तों आपकी आइब्रो से ही चेहरे की खुबसूरती का पता चलता है घनी और मोटी आइब्रो आजकल सभी चाहते हैं फिर चाहे वो आम महिला हो या फिर कोई बड़ी सेलिब्रिटी एक अच्छी आइब्रो से ही आपके लुक को सुन्दर बनाने में मदद मिलती है अगर आपको अपनी आइब्रो घनी मोटी और बढ़ानी है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा और इस वीडियो को अपने पूरा देख लिया तो आज के बाद आपकी ये समस्या समाप्त हो जाएगी तो चलिए दोस्तों चलते वीडियो को और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना शेयर करना और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना तो आइबरो को घना मोटा और काला बनाने के लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले हम लेंगे एक ओनियन यानि की एक प्याज प्याज को हम अच्छे से पानी से साफ कर लेंगे पानी से साफ करने के बाद इसको जो छिलका है इसको हम उतार लेंगे यानि कि इसका छील देंगे अब इसके बाद में इस प्याज का हमें क्या करना है इसको हम कर लेंगे कद्दुकस आप चाहें तो इसका पेश्ट भी बना सकते हैं तो इसका हम कद्दुकस कर लेंगे इस तरीके से और कद्दुकस करने के बाद में इसका हमें क्या करना दोस्तो तो आप वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो बिल्कुल भी स्क्रिप्ट ना करें, अगर आपने वीडियो स्क्रिप्ट कर दिया तो आपको पूरी तरीके से जनकरी नहीं हो पाएगी, तो यह देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने कद्दू कस कर लिया है प्याज को, और अब इसका क्या करेंगे, हमें इसका निकालना है जूस, तो हम इस तरी ट्राइब से च्छनी लेंगे, और च्छनी की मदद से इस प्याज का जूस निकाल लेंगे, यह देखिए, दोस्तों, मैं आज कर दू नुसका आपको बता रही हूंने, इसका बहुत यह अदा सल्फर और यह सल्फर आपकी आइबरो में यानि की बालों की ग्रोथ में बहुत ज्यादा मदद करता है, तो अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर भी आपकी घर पे ही मिल जाएगा किचन में, तो आप करीबन एक चुटकी इसमें हल्द पाउडर डालिए, अब आप पूछेंगे हल्दी पाउडर क्यों, वो इसलिए कि अगर आपकी जो आइबरो में उनकी जड़ों में अगर कोई बैक्टिरिया है किया किसी तरीके का इंफेक्सर है, तो वो खतम हो जाएगा इसे हल्दी से, क्योंकि हल्दी होता है, एंटी व कोईल में, यानि के रंडी के तेल में प्रोटीन, फेटी एसेड, एंटी ऑक्सी, डेंट और बटामी इसे भरपूर होता है, तो इन सभी सामगरी को अच्छे से आप मिक्स कर लें, और मिक्स करने के बाद में इसको आपको कैसे लगाना है, यह मैं आपको बताती हूँ, दो किसी लकडी में, इस तरीके से, माचिस की तीली में, या किसी भी लकडी में, आप इस तरीके से कोटन को लगा लीजिए, अगर आपके पास में आइबरो की ब्रस है, तो कोई बात नहीं है, तो उस ब्रस से लगा लीजिए, अगर नहीं है, सभी के पास नहीं होता है, तो आ ऐसे ही cotton लगा करके और इसमें dip करिए यानि कि इसको लगा लीजिए और इस से इस पेश्ट को लगाने के बाद में अपनी eyebrow में eyebrow की जड़ों में अच्छे से मसाज करें एस तरीके से ये देखिए इस तरीके से आपको करीबं 10 मिनट तक मसाज करना है 10 मिनट के बाद में आप इसको ऐसे ही छोड़े मसाज करने के बाद यानि कि आपरो की जड़ों में मसाज करना है अच्छे से इससे आपका ब्लेट का संचार आपका तेज होगा सर्कुलेशन बढ़ेगा ब्लेट का और आपका जो आपरो है इसकी ग्रोथ बढ़ेगी यानि कि जो स्केल्फ है इसमें काईदे से जड़ों में ये तेल तेल जाएगा इस पर आज का जूस जाएगा और इसमें जो हल्दी मिलाई है ये भी जाएगा तो इससे आपका जो आपरो में इंफेक्शन होगा वो खतम होगा और आपके बालों की ग्रोथ बढ़ेगी यानि कि आपरो की ग्रोथ बढ़ेगी आप देखेंगे कुछी दिनों के प्रयोग से आपकी आपरो घनी मुलायम और मोटी होनी लगेगी तो दोस्तो आप देखेंगे खुदी आपके चेरा इतना आकरसित लगेगा आप बस यूज करिएगा इस नुस्के को और आपरो को करिए घना मुलायम मोटा तो चलिए दोस्तो वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए यह